उनतीस अप्रैल के ईश्वर आप सबका स्वागत है। परमपिता परमात्मा आज कहते हैं कि सर्व संबंधों की अनुभूति के साथ प्राप्तियों की खुशी का अनुभव करने वाले तृप्त आत्मा भवा। तो परमात्मा के साथ में संबंध हैं और साथ ही साथ उनके साथ में जो हमें प्राप्तियाँ मिलती हैं, सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी, संतुष्टता, इन सब प्राप्तियों से हमें तृप्त होना है। तो परमात्मा कहते हैं, जो सच्चे आशिक हैं, वे हर परिस्थिति में, हर कर्म में सदा प्राप्ति की खुशी में रहते हैं। हर परिस्थिति में, हर कर्म में सदा प्राप्ति की खुशी में रहते हैं। इसमें लौकिक प्राप्तियों की बात नहीं हो रही है। इसमें परमात्मा से कनेक्शन करते समय, कर्म करते समय, चाहे उसमें प्रॉफिट हो, लॉस हो, जीत हो, हार हो, जय हो, पराजय हो, जो भी हो, लेकिन हमें परमात्मा से जो प्राप्ति हो रही है उससे हमें खुशी रहे। कई बच्चे अनुभूति करते हैं कि हाँ, वह मेरा बाबा है, साजन है, बच्चा है। वह मेरा बाबा है, साजन है, बच्चा है। परमात्मा के साथ में हम इतने सारे संबंध बना रहे हैं, है ना। बाप भी है जिससे हमें वर्षा मिलता है, साजन है ताकि मेरी दृष्टि और कहीं ना जाए, वो मुझे श्रृंगारते हैं, और बच्चा है कि जो कुछ भी धन संपत्ति मेरे पास में है मैं उनको देने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि एक बच्चे को ही सारी धन संपत्ति दी जाती है। तो लेकिन प्राप्ति जितनी चाहते हैं उतनी नहीं होती, ये संबंध मानने के बाद भी। तो अनुभूति के साथ सर्व संबंधों द्वारा प्राप्ति की महसूसता हो, प्राप्ति की महसूसता सिर्फ संबंध संकल्प से बुद्धि से सोचना नहीं है, लेकिन महसूस करना है। ऐसे प्राप्ति और अनुभूति करने वाले सदा तृप्त रहते हैं, उन्हें कोई भी चीज़ की अप्राप्ति नहीं लगती। धन की, संपत्ति की, संबंधों की, सेहत की, किसी चीज़ में उनको कभी भी कमी नहीं महसूस होती। जहाँ प्राप्ति है वहाँ तृप्ति ज़रूर है। omshanti.